दोस्तों, दिल्ली में जो है Delhi metro rail corporation limited के द्वारा जो है वैकेंसी निकाल दी गई है। दिल्ली मेट्रो की ये शानदार भर्ती जो है आपको निकाली गई है, जिसमें आप देखेंगे तो एग्जीक्यूटिव इसके अलावा और भी कई प्रकार के अलग अलग पदों पर भर्ती निकाली गई है। और ये कॉन्ट्रेक्चुअल इंगेजमेंट है, यानी एक जो है फिक्स टर्म के लिए वैकेंसी निकाली गई है। हम इस वीडियो में इस भर्ती की सारी जानकारी बताएंगे, जैसे कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, सैलरी आपको क्या मिलेगा, सारा चीज़ हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। तो चलिए समझते हैं इस भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन को। अगर आप इस भर्ती का नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम से आप ज्वाइन होइए, टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, या व्हाट्सअप ग्रुप से नहीं ज्वाइन हुए हैं तो व्हाट्सअप ग्रुप से भी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ से भी आपको देखने को मिल जाता है। हालांकि व्हाट्सअप ग्रुप पे कभी कभी पीडीएफ नहीं जाता है, तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ देखने को मिल जाएगा। लिंक आपको सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए समझते हैं और जानते हैं इस भर्ती के बारे में। 28 अगस्त के डेट में नोटिफिकेशन निकाला गया है डीएमआरसी के द्वारा, Delhi metro rail corporation limited, और इसके अंतर्गत जो ये भर्ती निकाली गई है government of India and government of Delhi का जो है ज्वाइंट वेंचर कंपनी है D M R L D D M R C L, पूरा नाम इसका जो है यही रहने वाला है। अब यहाँ पे देखेंगे तो requirement of experienced non executive and DMRC O and M work of Mumbai metro line three on fixed term contractual engagement, मतलब मुंबई जो मेट्रो रेल लाइन है उसमें जो है काम करने के लिए आपको जो यहाँ पे फिक्स्ड एक्सपीरियंस जो नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट है उसके लिए वैकेंसी आपको निकाली गई है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बताया गया नंबर ऑफ पोस्ट और सैलरी के बारे में और क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर हम बात करें सबसे पहले सैलरी की तो आप देख लीजिए टेक्नीशियन और सुपरवाइजर, टेक्नीशियन के लिए छियालीस हज़ार सैलरी है और ये सीटीसी बताया गया मंथली कॉस्ट टू कंपनी, और यहाँ पे सुपरवाइजर का बताया गया पैंसठ हज़ार आपका सीटीसी रहने वाला है। और यहाँ पे अगर हम बात करें एज लिमिट की तो एज लिमिट आपका जो है तेईस से चालीस वर्ष रखा गया है आपका सुपरवाइजर के लिए। टेक्नीशियन के लिए आपका जो है तेईस से पैंतीस ईयर्स यहाँ पे रखा गया है। एज में जो रिलैक्सेशन होता है वो आपका जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रूल के अकॉर्डिंग रहेगा, जैसे कि एस सी एस टी को पाँच साल का रहता है और ओबीसी को तीन साल का रहता है। तो ये आपका जो है छूट जो देखने को मिलेगा। एक अगस्त 2024 को आपका जो एज की गणना यहाँ पे की जाएगी। बात करते हैं यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन के लिए और एक्सपीरियंस के लिए, तो अगर बात करें यहाँ पे डिपार्टमेंट पीएसटी तो सुपरवाइजर पोस्ट कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसी चार है। इसमें थ्री इयर्स का रेगुलर इंजीनियरिंग आपने कर रखा है और डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल में किसी भी गवर्नमेंट ऑफ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, इंस्टीट्यूट से, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ nature of work experience required बोला गया है। यहाँ पे आप देखेंगे 25 के we flexible rigid O H E में आपका जो है यहाँ पे एनी ऑफ द सिस्टम, मतलब इसमें से किसी भी सिस्टम्स में आप जो है एक्सपीरियंस होने चाहिए। देख रहे ना, ये है, ये है, ये है, तो ये आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद से टेक्नीशियन पोस्ट कोड यहाँ पे देखेंगे दो पोस्ट वैकेंसी है, जनरल में आपका फिक्स है, ये भी जनरल में तीन, एक यहाँ पे ओबीसी में रखा गया है। मैट्रिक या ट्वेल्थ क्लास पास होने चाहिए और ITI certificate NCVT SCVT से होना चाहिए। Electrician, fitter, cable jointer trade में, इसमें से किसी भी ट्रेड से। और यहाँ पे आपको बताया गया इसमें से किसी भी सिस्टम से आपका जो है एक्सपीरियंस रखा होना चाहिए तो ही आप फॉर्म को भरेंगे। इसके वजह से आपका जो है सिग्नलिंग एंड टेलीकॉम में आपका जो है यहाँ पे बताया गया है सुपरवाइजर का पोस्ट है, यहाँ पे चार वैकेंसी है, जनरल के लिए तीन और ओबीसी के लिए एक रिजर्व है। थ्री इयर्स रेगुलर इंजीनियरिंग चाहिए, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, मतलब इसमें से किसी भी ट्रेड से आपने कर रखा हुआ डिप्लोमा तीन साल वाला तो फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा ये जो आपका काम करने का एक्सपीरियंस है ये भी आपको यहाँ पे इसमें से कोई भी आपका होना चाहिए। इसकी वजह से आता है रोलिंग स्टॉक सुपरवाइजर की वैकेंसी है, दो पोस्ट आपके रहने वाले, थ्री इयर्स रेगुलर डिप्लोमा चाहिए इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, इसमें से किसी भी डिसिप्लिन में अगर आपने कर रखा हुआ है डिप्लोमा तीन साल वाला तो फॉर्म भरेंगे। इसके अलावा experience in field of rolling stock related work, मतलब इस फील्ड में आपका जो एक्सपीरियंस भी चाहिए तो ही आप फॉर्म भरेंगे। इसकी वजह से आपका जो है ट्रैक टेक्नीशियन पोस्ट है, एक पोस्ट है, जनरल के लिए रिजर्व है, ये भी जनरल के लिए रिजर्व था दोनों पोस्ट, मतलब जनरल यूआर मतलब होता है अनरिजर्व। अगर आप ओबीसी हैं या एससी हैं या एसटी हैं तो आप इन सभी कैटेगरी के लोग यूआर में फॉर्म भर सकते हैं, अनरिजर्व होता है, ये सब के लिए होता है। अब इस पद पे फॉर्म भरने के लिए आपको जो है ना iti चाहिए प्लम्बर के साथ, तो आप फॉर्म भरेंगे, और एक्सपीरियंस होना चाहिए सिविल कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वर्क में, तो आप फॉर्म को भरेंगे। इसमें आपको बताया गया नीचे में एज लिमिट और यहाँ पे आपका जो है आपका सीटीसी जो है क्राइटेरिया दिखाया गया आपको। अब यहाँ पे टेक्नीशियन के बारे में बताया गया कि आपको कैंडिडेट्स प्रेजेंटली वर्किंग या having worked in relevant field with total professional experience of five years out of three years experience would be metro rail corporation minimum annual CTC of चार लाख या एबव। यहाँ पे आपको मतलब ये दिखाया गया है कि अगर आप तीन साल का एक्सपीरियंस देते हैं तो आपका मिनिमम सीटीसी जो है क्या होना चाहिए, उससे एबव होना चाहिए, ये चीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे कैंडिडेट्स वर्किंग इन मुंबई या Maharashtra region would be preferred, अगर कोई मुंबई रीजन महाराष्ट्र रीजन में अगर काम कर रहा है तो उनको ज़्यादा प्रीफरेंस मिलेगा, समझ रहे हैं ना। इसके लिए भी आपको सुपरवाइजर के लिए भी बोला गया है कि आपका जो है three years out of three years experience would be metro rail minimum annual C T C six six lakhs आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे आपको प्री इंगेजमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका यहाँ पे होगा, आपको मेडिकली फिट होने चाहिए, आपका फिटनेस टेस्ट कराए जाएंगे। इसकी वजह से करेक्टर एंड ये सब आपको देखा जाएगा करेक्टर के बारे में। फिर ट्रेनिंग कॉस्ट यहाँ बताया गया है, इसके वजह से इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन वगैरह यहाँ पे दिया गया। Last date of form fill करने का लास्ट डेट जो है ग्यारह नौ दो हज़ार चौबीस आपका रहने वाला है। और यहाँ पे आपको बताया गया है कि फॉर्म कैसे भरना है, ये आप देख सकते हैं। फॉर्म भरने का जो प्रॉपर एड्रेस है, ऑफलाइन फॉर्म भरना है, इसी एड्रेस पे आपको भरना है। Duly filled the application form should be sent and envelope superscribing the name and post of the cover यहाँ पर लेटेस्ट बाई ग्यारह नौ दो हज़ार चौबीस through speed post. Speed post के थ्रू आपको क्या करना है, इस जो है एड्रेस पे ये आवेदन फॉर्म है, नीचे में देखिए ये इसी फॉर्म को भरना है और भर के क्या करना है फ्रेंड्स, आपको भेजना है। इसके साथ यहाँ बताया गया है कि आपको जो है डॉक्यूमेंट्स टू बी इंक्लोज, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको इंक्लोज करना है ये भी आपको यहाँ पे देख लेना है। तो ये आपको फ्रेंड्स जो है फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस भी यहाँ पे दे दिया गया है और स्पीड पोस्ट से भेज सकते हैं या ईमेल ईमेल के थ्रू भी भेज सकते हैं। स्कैन करिए कॉपी को, जो भी आप फॉर्म भरेंगे उसको स्कैन करके और आप सभी डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके और यहाँ पे आपको इस ईमेल आईडी पे, ये देखिए ये प्रॉपर ईमेल है। अगर आप स्पीड पोस्ट नहीं करना चाहते तो इस ईमेल पे भी आप इनको मेल कर सकते हैं। तो दोनों माध्यम में आप ऑनलाइन ईमेल के थ्रू भर सकते हैं। पहले तो फॉर्म प्रिंट आउट निकाल के उसको फिल करना होगा खुद से और उसको स्कैन करना होगा। स्कैन करके उसके बाद आपको भेजना होगा ईमेल पे। सब्जेक्ट में आपको लिखना है प्रॉपर अच्छे तरीके से कि आप किस पद के लिए फॉर्म भर रहे हैं उसके कवर के ऊपर। अगर आप आवेदन फॉर्म भेज रहे हैं तो लिफाफा जो आपका ये रहता है इसके अंदर सभी डॉक्यूमेंट्स रखेंगे, आवेदन फॉर्म रखेंगे और यहाँ पे आपको लिखना होगा application for the post of, और टू में क्या रहेगा, ये प्रॉपर एड्रेस यहाँ पे आपको टू में लिखना है और यहाँ फ्रॉम लिखना है और इसको स्पीड पोस्ट से भेजना है ताकि फास्ट जाए। और ऑलरेडी लिखा भी है कि आपको स्पीड पोस्ट के ही थ्रू भेजना है फॉर्म को, समझ गए। तो ये आवेदन फॉर्म है, आप लोग अच्छे से भर लीजिएगा। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है या जो है आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा। इस आवेदन फॉर्म को आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और भर सकते हैं। तो अगर आप एलिजिबल हैं इस भर्ती के लिए तो ज़रूर फॉर्म को अप्लाई करिए। बहुत ही मस्त भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, comment है, comment बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।